तो माय डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 3rd सेमेस्टर के सोशियोलॉजी के most important topics and syllabus के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में, अ, परीक्षाएँ लगी हैं आने वाले दिनों में सोशियोलॉजी की, और वो स्टूडेंट BA 3rd सेमेस्टर के हैं यानी कि BA तृतीय सेमेस्टर के हैं, उनके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है। वो वीडियो को पूरा देखेंगे तो मुझे पूरा भरोसा है और आपको भी मैं भरोसा दिला रहा हूँ कि आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आप लोग खुद ही बोलेंगे कि हाँ सर, आपने वाकई में सही जानकारी दी और हमको इससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिली, ये आप खुद ही बोलेंगे। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, वर्ष आपका द्वितीय है यानी कि BA सेकेंड ईयर है, सेमेस्टर आपका थर्ड यानी कि तृतीय है, और सब्जेक्ट आपका सोशियोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र है, ठीक है। और क्वेश्चन पेपर यानी प्रश्न पत्र का नाम है social change and social movement in India, ये है क्वेश्चन पेपर यानी प्रश्न पत्र का नाम। ओके, चलिए अब आते हैं पूरे पूरे most important topics and syllabus के बारे में, अ, जानकारी देते हैं। तो जितने भी सब्जेक्ट हैं BA में वो, अ, 8 यूनिट में डिवाइड होते हैं। आप उन्हीं को चैप्टर बोल सकते हैं, उन्हीं को टॉपिक्स बोल सकते हैं, उन्हीं को यूनिट बोल सकते हैं, सब एक ही है, ठीक है। तो पूरा का पूरा जो सिलेबस है 8 यूनिट में डिवाइड है। इन्हीं 8 यूनिट से संबंधित प्रश्न पूछे जाएँगे आपकी परीक्षा में। और ये पूरे के पूरे जो स-, मतलब कि यूनिट में जो टॉपिक्स हैं, सिलेबस ये है, ये पूरा पूरा इंग्लिश में है। आप लोग अच्छे से समझ सकें और हम आपको अच्छे से समझा सकें, इसलिए इसके पूरे पूरे सिलेबस को, पूरे पूरे यूनिट को मैंने हिंदी में कन्वर्ट कर लिया है। तो चलिए आते हैं सबसे पहले यूनिट की ओर। आज के इस वीडियो का जो प-, प्रथम यूनिट है, अ, उसमें कौन-कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। तो पहला है सामाजिक परिवर्तन की अवधारणा, सामाजिक परिवर्तन की परिभाषा, सामाजिक परिवर्तन की अवधारणा, सामाजिक परिवर्तन का अर्थ और प्रकृति, ये आपको तैयार कर लेना है। सामाजिक कारक, ठीक है, और संरचना में परिवर्तन और संरचना में मतलब कि संरचना में परिवर्तन यानी कि स्ट्रक्चर में जो चेंजेस होते हैं, परिवर्तन बदलाव होते हैं, चेंज, उनके बारे में क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। और ये यहाँ पे प्रश्न बनेंगे, जैसे कि मैं आपको बता दे रहा हूँ, फर्स्ट यूनिट से जुड़े क्वेश्चन किस प्रकार के बन सकते हैं। पहला ये बन सकता है कि सामाजिक परिवर्तन किसे कहते हैं, दूसरा हो सकता है सामाजिक परिवर्तन का अर्थ बताइए, तीसरा हो सकता है सामाजिक परिवर्तन के कारक बताइए, चौथा हो सकता है संरचना में परिवर्तन क्या है, ठीक है, और सामाजिक संरचना में परिवर्तन, ठीक है, सामाजिक संरचना में परिवर्तन और सामाजिक अवधारणा। ये चार पांच प्रकार के प्रश्न फर्स्ट यूनिट से संबंधित बन सकते हैं, जिनको आपको ध्यान देना है। और मेरा उद्देश्य ये है सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को बताने का कि भाई सिलेबस तो आप, आ, जो सोशियोलॉजी है ये तो आपने फर्स्ट सेमेस्टर में भी पढ़ा होगा, सेकेंड सेमेस्टर में भी पढ़ा होगा, सोशियोलॉजी सब्जेक्ट ही तो पढ़ा होगा ना। लेकिन हर एक सेमेस्टर में जो सब्जेक्ट है तो वो तो सोशोलॉजी होता है, सब्जेक्ट तो एक ही है, लेकिन जो सिलेबस होते हैं, जो टॉपिक्स होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, ठीक है। फर्स्ट सेमेस्टर में दूसरे क्वेश्चन अलग टॉपिक्स से आए थे, सेकेंड में दूसरे से आए थे, तीसरे से अलग आएगा, अलग टॉपिक से आएंगे, ठीक है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। तो वो आपको जानकारी होनी चाहिए कि बीए का जो थर्ड सेमेस्टर है उसमें सिलेबस क्या है और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, कहाँ से प्रश्न बनेंगे, किन टॉपिक्स से, वो जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है। आगे हम यूनिट नंबर सेकेंड की ओर। यूनिट नंबर सेकेंड में आपको सामाजिक परिवर्तन के प्रकार, मतलब सामाजिक में, समाज में जो परिवर्तन होते हैं उनके कई सारे टाइप हैं, ठीक है, उनके बारे में लिखना है, जैसे कि विकास, प्रगति और क्रांति, ठीक है। तो इनके बारे में, जैसे सामाजिक परिवर्तन के बहुत सारे अलग-अलग प्रकार हैं, जिसमें से विकास, प्रगति और क्रांति के बारे में आपको लिखना होगा, जो कि एक महत्वपूर्ण टॉपिक्स है जहाँ से प्रश्न बनेंगे विकास, क्रांति और प्रगति से जुड़े। ये भी यूनिट आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। यूनिट नंबर थर्ड आ गए हैं। यूनिट नंबर थर्ड में आपको सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत, यानी कि समाज में जो परिवर्तन होते हैं उसके कुछ अलग-अलग सिद्धांत हैं, जैसे कि रेखीय सिद्धांत क्या है, सामाजिक परिवर्तन का रेखीय सिद्धांत क्या है, चक्रीय सिद्धांत क्या है, जनसंख्यीय सिद्धांत क्या है, और आर्थिक, ठीक है, सूचना प्रौद्योगिकी और सामाजिक परिवर्तन में डिफरेंस, सूचना प्रौद्योगिकी क्या है, सामाजिक परिवर्तन क्या है। तो सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत, सामाजिक परिवर्तन की अवधारणा, सामाजिक परिवर्तन की परिभाषा, इस तरीके के विभिन्न प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे सामाजिक परिवर्तन से ही जुड़े, तो को ध्यान रखना है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न ये आएगा, रैखिक और चक्रीय सिद्धांत दोनों फंसेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमेशा फंसते हैं, इस बार भी फंसेगा ही फंसेगा, नोट कर लीजिए। अब आ गए हम यूनिट नंबर फोर्थ की ओर। यूनिट नंबर फोर्थ में आपको भारत में सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रियाएं, यानी कि भारत में समाज में जो परिवर्तन होता है उसकी अलग-अलग प्रक्रियाएं हैं, जिसमें से सांस्कृतिकरण है, पश्चिमीकरण है, आधुनिकीकरण है, धर्मनिरपेक्षीकरण है और वैश्वीकरण की अवधारणा, प्रभाव, संकीर्णता और सार्वभौमिकरण। तो मैं आपको बता दे रहा हूँ इसमें से कौन-कौन से प्रश्न फंस सकते हैं। तो जैसा कि ठीक है, सामाजिक परिवर्तन, सामाजिक परिवर्तन के संस्कृत, सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रियाएं कौन-कौन सी हैं उनके बारे में बताइए, ऐसा प्रश्न बन सकता है। सांस्कृतिकरण किसे कहते हैं, पश्चिमीकरण क्या है, परिभाषा दीजिए। आधुनिकीकरण क्या है, परिभाषा दीजिए। धर्मनिरपेक्षीकरण क्या है, इसकी विशेषताएं बताइए, किसे कहते हैं, परिभाषा दीजिए, क्या अभिप्राय है। और सार्वभौमिकरण, ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो यहाँ से प्रश्न बनेंगे आपकी परीक्षा में यदि आते हैं तो, ठीक। और यहाँ पे बनते भी हैं, पिछले वर्षों में यहाँ से प्रश्न पूछे भी जा चुके हैं, तो उसी के बिहाफ पे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब आ जाएंगे यूनिट नंबर फाइव में। यूनिट नंबर फाइव में आपको कौन-कौन से टॉपिक्स हैं और क्या-क्या प्रश्न आपकी परीक्षा में बन सकते हैं। तो पहला है कि सामाजिक आंदोलन की अवधारणा। सामाजिक आंदोलन जो हुए हैं, समाज में बहुत सारी कमियां होती हैं या फिर किसी चीज़ को प्राप्त करने के लिए समाज में कोई समस्या है तो उस चीज़ के लिए लोग आंदोलन करते हैं, ठीक है, डिमांड के लिए कि हाँ ये समस्याएं हैं, इसको पूर्ति कीजिए, या फिर बहुत सारी गलतियां हैं, ठीक है, उनका निवारण कराइए। तो इसलिए समाज के माध्यम से आंदोलन किए जाते हैं। तो इस सामाजिक आंदोलन की अवधारणा क्या है, प्रकृति क्या है, परिभाषा क्या है, ठीक है, ये आपको बताना है। और जो आंदोलन होते हैं उनकी क्वालिटी क्या है, मतलब विशेषता क्या है, उसमें जो आंदोलन कराए जाते हैं उसमें विशेष क्या है, किस चीज़ के लिए आंदोलन कराए जाते हैं, ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जहाँ से प्रश्न बनेंगे, नोट कर लीजिए।
उसके बाद आ जाएंगे हम यूनिट नंबर सिक्स की ओर, यानी कि यूनिट नंबर छः। इसमें आपको सामाजिक आंदोलन और सामाजिक परिवर्तन दोनों की परिभाषा तैयार करना है, प्लस दोनों में डिफरेंस। सामाजिक आंदोलन के सिद्धांत बताना है, सामाजिक आंदोलन के सिद्धांत क्या हैं, संरचनात्मक, कार्यात्मक, मतलब कि सामाजिक आंदोलन के सिद्धांत हैं संरचनात्मक और कार्यात्मक, कार्यात्मक, मार्क्सवादी संसाधन जुटने का सिद्धांत, जुटाने का सिद्धांत, यहाँ से प्रश्न बनेंगे, मतलब कि साधन, संसाधन जुटाने का सिद्धांत क्या है, ठीक है, और सामाजिक आंदोलन के सिद्धांत बताइए, सामाजिक आंदोलन और सामाजिक परिवर्तन में डिफरेंस बताइए, ठीक है, तो यहाँ से प्रश्न बन सकेंगे, ठीक है, तो जिनको आपको ध्यान रखना है। उसके बाद unit number seven, unit number seven में आपको नए सामाजिक आंदोलन, यानी कि जो नया समाज आंदोलन बनाए, नए नए जो आंदोलन चलाए गए हैं समाज, सामाजिक आंदोलन, उनके बारे में लिखना है और सामाजिक आंदोलन के प्रकार बताना है, प्लस उसका सुधार कैसे किया जाता, विद्रोह कैसे किया जाता, पुनर्द्वार क्या है, क्रांति क्या होती है, ठीक है, विद्रोह क्या है, जवाबी आंदोलन क्या है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं जो आपकी सिलेबस में है, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं, पूरी उम्मीद है, तो इनको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये जानकारी आपको होनी चाहिए, जैसे कि क्रांति किसे कहते हैं, ठीक है, और जवाबी आंदोलन क्या है, आंदोलन के टाइप बताइए, ठीक है, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। और यूनिट नंबर एट में आ जाएंगे। यूनिट नंबर एट में आपको देखने को मिलेगा सामाजिक आंदोलन के माध्यम से भारत में सामाजिक परिवर्तन, मतलब कि सामाजिक आंदोलन के माध्यम से, यानी कि समाज में किसी चीज़ की डिमांड है, किसी चीज़ की पूर्ति करना है, या फिर कोई चीज़ गलत हो रही है तो उसका मतलब कि विरोध करना है, तो इसलिए आंदोलन किए जाते हैं, किसी चीज़ की पूर्ति के लिए, फिर कोई डिमांड होती है या फिर किसी चीज़ को हटाने के लिए, इसी इसीलिए आंदोलन होते हैं, ठीक है। तो उन आंदोलन के मुख्य विशेषताएं, कारण और सामाजिक आंदोलन के माध्यम से भारत में जो सामाजिक परिवर्तन हो रहा है उसके बारे में लिखना है, प्लस किसान आंदोलन क्या है, श्रमिक आंदोलन की परिभाषा दीजिए, श्रमिक आंदोलन क्या है, दलित आंदोलन क्या है, दलित आंदोलन की परिभाषा दीजिए, महिला आंदोलन क्या है, महिला आंदोलन की परिभाषा दीजिए, पर्यावरण आंदोलन क्या है, पर्यावरण की आंदोलन की परिभाषा दीजिए। तो ये आपका यूनिट नंबर एट में जो पूरा का पूरा सिलेबस मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, ये आपके BA third semester sociology में है, ठीक है, सिलेबस में। तो सिलेबस में है तो सिंपल सी बात है, प्रश्न सिलेबस से ही आते हैं, तो सिंपल सी बात है कि प्रश्न फंसेंगे यहाँ पे, ठीक है। वो क्वेश्चन हो सकता है किसान आंदोलन किसे कहते हैं बताइए, हो सकता है श्रमिक आंदोलन किसे कहते हैं, हो सकता है दलित आंदोलन क्या है, महिला आंदोलन क्या है, पर्यावरण आंदोलन क्या है। कुल मिला के आठ नंबर यूनिट में जितने भी आंदोलन के बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया, फिर बताया गया है, ये सारे के सारे आंदोलन महत्वपूर्ण हैं। तो इन सभी आंदोलनों के बारे में आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। मैं आपको इतना ज़रूर बोलूँगा कि एक, दो, तीन, चार, पाँच आंदोलन दिए गए हैं और मैं गारंटी दे रहा हूँ कि तीन आंदोलन तो पक्का पूछे पूछे जाएंगे। अगर तीन आंदोलन के बारे में अगर आप अच्छे से तैयार कर लेते तो आपके कम से कम बीस नंबर तो पक्के ही पक्के हो जाएंगे, ठीक, से कम की बात कर रहा हूँ, बीस नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो ये रहा पूरा का पूरा आठवां यूनिट, यानी कि आठ यूनिट यहाँ पर समाप्त होते हैं। पूरा का पूरा सिलेबस यहाँ पर सोशियोलॉजी BA 3rd Semester का होता है।
इन्हीं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक से ही प्रश्न पूछे जाएंगे, इससे बाहर का कुछ भी नहीं आएगा। बस इसी वीडियो को जो मैंने टॉपिक्स बताए हैं, जो जानकारी दी, दो तीन बार वीडियो देख लीजिएगा और आपको अच्छे समझ में आ जाएगा कि कहाँ कहाँ से प्रश्न बनेंगे। फिर आपको आ, उन टॉपिक्स को इंटरनेट पे सर्च कर लेना है, फिर सीरीज है, बुक है, गूगल पे आप सर्च कर सकते हैं, कुछ भी जो आपके पास है सीरीज, बुक, क्वेश्चन बैंक, उसमें से सर्च कर लीजिएगा। ठीक है, तो आपको मिल तो जाएगा, इंटरनेट पे बिल्कुल मिल जाएगा। बाकी हम आप लोगों के लिए जल्द ही क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो चलाएंगे, इसमें क्वेश्चन भी होंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट, उसके उत्तर भी होंगे विथ नोट्स, यानी पूरी पीडीएफ भी मिलेगी। फिर महासंग्राम वीडियो चलेगी, फिर महासंग्राम रिवीजन वीडियो चलेगी। कुल मिला के आप इस चैनल से जुड़ गए हैं तो आपकी पूरी तैयारी फिर चैनल के माध्यम से कराई जाएगी और सभी नोट्स भी आपको दिए जाएंगे। और हम आपको ये भी बता दें कि आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको समय समय रहते सभी प्रकार की वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। बाकी कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछें। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।